हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। I hope आप सब अच्छे होंगे और खूब मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। सो, बच्चों, आज की हम वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं सेक्सुअल प्रोसेसेस। ठीक है, जो fungi के reproduction में जितनी भी सेक्सुअल प्रोसेसेस होती हैं, किन किन सेक्सुअल प्रोसेसेस के थ्रू फंगस में सेक्सुअल reproduction टेक्स प्लेस करता है, वो हम सारी प्रोसेसेस आज पढ़ेंगे। तो उनमें से सबसे पहले प्रोसेस है planogametic copulation. Planogametic copulation में क्या होता है, fusion of two naked motile gametes. इस केस में क्या होगा, जो नेकेड मोटाइल गैमेट्स हैं उनका क्या होगा, फ्यूजन होगा। It is of three type. ये कितने टाइप का होता है, थ्री टाइप का होता है planogametic copulation. Examination point of view से बहुत इंपॉर्टेंट है कि सेक्सुअल प्रोसेसेस किन किन तरीके से फंगस में होती है। ठीक है, लॉन्ग आंसर क्वेश्चन के फॉर्म में भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आप सभी स्टूडेंट्स इसको नोट करिए। ठीक है, it is of three types. ये थ्री टाइप का होता है, isogamy, anisogamy and oogamy. Okay, it is of three types, isogamy, anisogamy and oogamy. Isogamy में क्या हमें देखने को मिलता है, the fusing gametes are morphologically similar but physiologically different and are formed on different hyphae. Iso means same. जो गैमी होंगे, जो सॉरी गैमी नहीं, जो गैमेट्स होंगे वो क्या होंगे, मॉर्फोलॉजिकली क्या होंगे, सिमिलर होंगे, दिखने में क्या होंगे, बिल्कुल सिमिलर होंगे, बट फिजियोलॉजिकली क्या होंगे, डिफरेंट होंगे और डिफरेंट हाइफी में क्या होंगे, फॉर्म्ड होंगे, तो उनको हम बोलते हैं isogamy. अभी डायग्राम के थ्रू भी हम इनको देखेंगे। सेकंड जो है anisogamy. Anisogamy में क्या होता है, जो फ्यूजिंग गैमेट्स होते हैं वो मॉर्फोलॉजिकली और फिजियोलॉजिकली क्या होंगे, डिफरेंट होंगे। Anisogamy यानी कि isogamy यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगी। जो फ्यूजिंग गैमेट्स होंगे वो मॉर्फोलॉजिकली भी, दिखने में भी और फिजियोलॉजिकली भी क्या होंगे, डिफरेंट होंगे। जो male gamete होगा वो थोड़ा स्मॉल होगा और ज़्यादा एक्टिव होगा as compare to female gamete. Okay, और जो oogamy के केस में हम देखने को हमें जो मिलेगा वो होगा जो female gamete है, that is ovum, is non motile, वो कंप्लीटली नॉन मोटाइल होगा। Anisogamy के केस में female gamete भी मोटाइल होगा लेकिन लेस एक्टिव होगा, बट oogamy के केस में हमें क्या मिलेगा, जो female gamete होता है ovum जो होगा वो कंप्लीटली क्या होगा, नॉन मोटाइल होगा। और जो male gamete होगा जिनको हम बोलते हैं antherozoid, वो क्या होंगे, मोटाइल होंगे। और ये सारे जो स्ट्रक्चर होंगे ovum और antherozoid, वो एक स्पेशल gametangia में बनेंगे जिनको हम बोलते हैं oogonium और antheridium. Oogonium के अंदर क्या बनेगा, हमारा ovum बनेगा, एग बनेगा, और antheridium के अंदर क्या बनेंगे, हमारे एंथ्रोजॉइड्स बनेंगे। ओके, तो इनको अब हम डायग्राम के फॉर्म में देखते हैं जिससे आप सबको वो अच्छे से समझ में आएंगे। देखो बच्चों, isogamy में हमने पढ़ा था कि जो fusing gametes होंगे वो क्या होंगे, मॉर्फोलॉजिकली क्या होंगे, बिल्कुल सेम होंगे, ठीक है, मॉर्फोलॉजिकली क्या होंगे, सिमिलर होंगे। अब यहाँ पे हमें देखो ये दो गैमेट्स हमने जो बनाए हैं ये क्या है, मॉर्फोलॉजी क्या है, बिल्कुल सिमिलर है, हमें देखने से नहीं पता चला कि मेल वाला गैमेट कौन सा है और फीमेल गैमेट कौन सा है। तो इसे हम क्या बोलते हैं, आइसोगैमेट्स, ठीक है। हमें पता नहीं कि male gamete कौन सा है, female gamete कौन सा है, इनमें से एक मेल होगा और एक क्या होगा, female gamete होगा। तो ये क्या मॉर्फोलॉजिकली क्या है, सेम है, बट फिजियोलॉजिकली क्या होंगे, डिफरेंट होंगे और ये डिफरेंट हाइफी से बने होंगे। सेकंड, सेकंड केस जो हम देखते हैं वो देखते हैं anisogamy का। Anisogamy के केस में क्या होगा, जो male gamete होगा वो थोड़ा छोटा होगा और ज़्यादा एक्टिव होगा, और जो female gamete होगा वो थोड़ा लार्ज होगा और थोड़ा कम एक्टिव होगा, ठीक है। लेकिन ये यहाँ पे anisogamy के केस में हमें क्या है, मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर स्ट्रक्चर देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। डिफरेंस isogamy और anisogamy में इतना ही है। देखो बच्चों, अब जो oogamy का केस हम देखते हैं, oogamy के केस में क्या होता है, जो फीमेल स्ट्रक्चर होता है वो कम्प्लीटली क्या होगा, एक जगह पे स्थिर होगा, अपनी पोजीशन पे क्या होगा, स्थिर रहेगा, इमोटाइल होगा, ओके, लार्ज होगा और क्या होगा, इमोटाइल होगा। बट जो एंथ्रोजॉइड्स होंगे वो क्या होंगे, मोटाइल होंगे, उनमें फ्लैजिला प्रेजेंट होगा और वो मोटिलिटी की, फ्लैजिला की वजह से उनमें क्या आएगी, मोटिलिटी आएगी, और वो क्या होंगे, मोटाइल होके फ्लैजिला की हेल्प से मूव करके ovum के पास आएंगे और फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस को कंप्लीट करेंगे, ठीक है। ये oogamy का केस है। इसमें क्या होगा, जो हमारा एग होगा, जो ovum होगा, वो एक स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर में बनेगा, ठीक है, जिसको हम oogonium बोलेंगे। इस पूरे स्ट्रक्चर को हम क्या बोलेंगे, oogonium बोलेंगे, ओके। और जो एंथ्रोजॉइड्स बनेंगे हमारे वो कहाँ बनेंगे, इस antheridium के अंदर बनेंगे। इसलिए हमने इसको क्या नाम दे दिया, जब एंथ्रोजॉइड्स यहाँ से निकल गए तो एम्प्टी antheridium, ये antheridium कैसे हो गए, एम्प्टी हो गए, ठीक है। और ये क्या हमारे एंथ्रोजॉइड्स हैं, ओके। ओके बच्चों, आपको समझ में आया? देखो बच्चों, अभी तक हमने पढ़ा था planogametic copulation. अभी जो हम पढ़े थे isogamy, anisogamy, oogamy, वो क्या था, planogametic copulation. अब जो सेकंड प्रोसेस आता है, सेकंड sexual process आती है, वो होती है gametangial contact. यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, जो अलग-अलग दो gametangia है उनमें हमें कॉन्टैक्ट देखने को मिलेगा। यहाँ पे क्या देखने को मिलेगा, gametangial contact. Here gametes are never released from gametangia, instead the male and female gametangia come in close contact with the help of fertilization tube. जी यहाँ पे हमें ये देखने को मिलेगा जो गैमेट्स होते हैं वो कभी भी एक दूसरे की, एक दूसरे की gametangia से रिलीज़ नहीं होंगे। यानी कि अगर एग बन रहा है तो वो ovum से कब, oogonium से कभी भी रिलीज़ नहीं होगा, और अगर एंथ्रोजॉइड्स बन रहे हैं तो वो वहाँ से रिलीज़, antheridium से रिलीज़ नहीं होंगे, बल्कि इनमें reproduction कैसे होगा, जब वो एक दूसरे के क्लोज कॉन्टैक्ट में आएंगे, जब वो स्पेशल gametangia स्ट्रक्चर oogonium और antheridium जब एक दूसरे के क्लोज कांटेक्ट में आएंगे तब जाके वहाँ पे क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा। और कांटेक्ट में कैसे आएंगे, fertilization tube की हेल्प से क्लोज कांटेक्ट में आएंगे। ओके, इसका भी हम डायग्राम देखते हैं। देखो स्टूडेंट्स, जो gametangial contact वाली प्रोसेस थी, अभी जो मैंने gametangial contact आप लोगों को बताया, gametangial contact में क्या बताया कि जो दो गैमेट, जो गैमेट बनने वाले जो स्ट्रक्चर हैं जिनके अंदर गैमेट बनेंगे, गैमेट गैमेट्स गैमेटेंजियम के अंदर बनेंगे, तो वो क्या होंगे, वहाँ से गैमेट्स बाहर कभी रिलीज नहीं होंगे, ठीक है। वो एक दूसरे के क्लोज ग्रो करेंगे और fertilization tube की हेल्प से गैमेट्स क्या होंगे, एक से दूसरी बॉडी में पास ऑन होंगे। तो ये देखो, ये हमारा जो स्ट्रक्चर है ये क्या है, हाइफी है, ये हाइफी है, ये हाइफी है। इस हाइफी में हमारा क्या बन गया है, oogonium बन गया, एक स्पेशल स्ट्रक्चर बन गया जिसके अंदर क्या डेवलप होंगे, ये क्या है पूरा गोल oogonium, इनके अंदर ये क्या है, ऊस्पोर्स बने, ठीक है। अब ये क्या है, ये दूसरी हाइफी है, ये अनदर हाइफी है, यहाँ पे क्या बन गया है, male antheridium बन गए, ठीक है। antheridium जिनके अंदर एंथ्रोजॉइड्स बनेंगे, ये antheridium है, ये antheridium है। और ये क्या है हमारी, ये क्या बनी है, fertilization tubes बनी है, जिसकी हेल्प से antheridium क्या होंगे, एंथ्री एंथ्रोजॉइड्स क्या होंगे, antheridium से oogonium के अंदर एंटर करेंगे, ठीक है। ये है gametangial contact का प्रोसेस, ठीक है। इसमें क्या है, दो गैमेटेंजियम क्या हो रहे हैं, एक दूसरे के कांटेक्ट में आ रहे हैं। ओके, now सी, जो थर्ड हमारा प्रोसेस है वो है gametangial copulation. Gametangial copulation में हमें क्या देखने को मिलेगा, इस पे क्या होगा, जो कंपैटिबल gametangia होंगे वो क्या करेंगे, एंटायरली अपना सारा कंटेंट क्या होंगे करेंगे, एक दूसरे के में क्या कर देंगे, मिक्स कर देंगे, ठीक है। Gametangial copulation involve fusion of the entire content of two compatible gametangia. दो कंपैटिबल जो gametangia होंगे उनका जो भी कंटेंट होगा वो कम्प्लीटली क्या होगा, आपस में फ्यूज हो जाएगा जब वो एक दूसरे के क्लोज कांटेक्ट में आएंगे, ठीक है। देखो इसमें इसका डायग्राम हम देखते हैं। देखो स्टूडेंट्स, ये किस कौन सा हमें प्रोसेस दिखा रहा है, gametangial copulation की प्रोसेस दिखा रहा है। किस चीज़ की प्रोसेस दिखा रहा है, कॉपुलेशन की। ओके, gametangial copulation यहाँ पे देखने को मिला है। यहाँ पे क्या है, दो कंपैटिबल gametangia, ये क्या है, प्रो gametangia है, ये ये हाइफी है, ठीक है, प्लस स्ट्रेन और माइनस स्ट्रेन की, यानी कि दो अलग अलग डिफरेंट क्या है, हाइफी हैं, ठीक है। एक कोई फंगस से है, एक दूसरी फंगस से, प्लस स्ट्रेन से, एक माइनस स्ट्रेन से, ठीक है। प्लस स्ट्रेन माइनस स्ट्रेन ये दिखा रहे कि वो दोनों अलग अलग फंगस से हाइफी हैं। इनमें क्या बनेंगे, प्रोगैमेटेंजिया, ठीक है। प्रोगैमेटेंजिया क्या बनेंगे, फिर गैमेटेंजियम में कन्वर्ट होंगे। और ये क्या होंगे, जब इनका फ्यूज़न होगा, जब ये आपस में क्लोज कांटेक्ट में आएंगे तो इनका क्या होगा, फ्यूज़न होगा। और इनकी जो कॉन्टैक्ट ऑफ वॉल है, यहाँ पे जो ये वॉल है ये क्या हो जाएगी, कम्प्लीटली डिजॉल्व हो जाएगी। और एक का सारा कंटेंट दूसरे उसमें, दूसरे का सारा इसमें, ये क्या होगा, कंटेंट आपस में क्या हो जाएगा, मिक्स हो जाएगा। और यहाँ पे फिर क्या बनता है हमारा, एक जाइगोस्पोर फॉर्मेशन होता है, ठीक है। Gametangial Copulation का रिजल्ट होता है जाइगोस्पोर बनना। ये हमें किस केस में देखने को मिलता है? राइजोपस म्यूकर के केस में हमें जाइगोस्पोर्स देखने को मिलता है और गैमेटेंजियम कॉपुलेशन देखने को मिलता है। देखो जो ये ए, हमारा जो ये स्ट्रक्चर है ऐसे बनेगा और यहाँ पे क्या होगा, एक कंप्लीट हमें क्या देखने को मिलेगा, जूस्पोर देखने को मिलेगा, ठीक है। ये इनका क्या है, कंटेंट पूरा मिक्सअप हो गया है, प्लस स्ट्रेन है और माइनस स्ट्रेन है, इनका कंटेंट मिक्सअप हो गया और ये क्या बन गया हमारा जाइगोस्पोर, सॉरी जूस्पोर नहीं है, जाइगोस्पोर, नाम याद रखना, कंफ्यूज मत होना, जाइगोस्पोर्स, ओके। अब जो नेक्स्ट हमारा प्रोसेस है वो है spermatization. क्या है वो? spermatization. Spermatization में क्या होता है, in some advance genera sex organ are completely absent, ठीक है। एडवांस जेनरा में क्या हमें देखने को मिलता है, जो सेक्स ऑर्गन्स होते हैं वो कम्प्लीटली क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं। और जो sexual process होती है वो कैसे अकम्प्लिश होती है, माइन्यूट स्पोर लाइक स्पर्मेशिया के थ्रू, ठीक है, जिसको हम male gamete बोलते हैं स्पर्मेशिया। और जो एक रिसेप्टिव हाइफी होगी उसको हम बोल देते हैं female gamete. वहाँ पे क्या होता है, जो स्पेशल स्ट्रक्चर होते हैं रिप्रोडक्शन के sexual process के लिए, वो क्या होते हैं, कम्प्लीटली एब्सेंट होते हैं। तो वहाँ पे जो स्पर्म की तरह एक्ट करता है, जो स्पर्म को ले जाने की तरह एक्ट करते हैं, जिनके अंदर स्पर्म बनते हैं, उनको हमने नाम दे दिया स्पर्मेशिया। और जो फीमेल रिसेप्टिव हाइफी की तरह एक्ट करते हैं उनको हमने नाम दे दिया female gamete, ठीक है। स्पर्मेशिया का डायग्राम हम देखते हैं। देखो बच्चों, जो स्पर्मेटिया का स्ट्रक्चर हम देख रहे हैं वो है स्पर्मेटिया, मतलब जो वो एक स्ट्रक्चर जो क्या कर रहा है, मेल और मेल सेक्स गैमेट्स को क्या कर रहा है, होल्ड करके रख रहा है, ठीक है। और मेल सेक्स ऑर्गन को क्या कर रहा है, डेवलप करवा रहा है, तो उसको हमने बोल दिया यहाँ पे स्पर्मेशिया। ये क्या है, देखो ये हाइफी है, ये हमारी क्या है, हाइफी है, ये कंप्लीट क्या है, हाइफी है। उस पर हमें एक हाइफी में ही हमें दिख रहे हैं क्या, स्पर्मेटिया, ठीक है, उसको हमने बोल दिया स्पर्मेटिया, ठीक है। ऐसे ही हमें दूसरी हाइफी में देखने को मिलेगा, वहाँ पे फीमेल स्ट्रक्चर डेवलप होगा। इन केस में क्या होगा, कुछ हायर फंजाइज में क्या होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन पर्टिकुलर टाइप के सेक्सुअल जो ऑर्गन होते हैं वो देखने को नहीं मिलते हैं, ठीक है। जो oogonium होगा और antheridium होगा वैसा स्ट्रक्चर वहाँ डेवलप नहीं होता है, तो इसीलिए उन fungi में एक स्पेशल स्ट्रक्चर जहाँ पे मेल स्ट्रक्चर डेवलप होगा तो उसको हमने बोल दिया स्पर्मेटिया, ठीक है। जहाँ पे फीमेल स्ट्रक्चर डेवलप होगा उसको हमने बोल देंगे हम oogonium, ठीक है। ये देखो, ये हमें हाइफी में ही देखने को मिलेगा, ये कंप्लीट हाइफी ही है, ये कोई पर्टिकुलर ऑर्गन नहीं है, सेक्सुअल ऑर्गन नहीं है, ठीक है, ये हाइफी ही है। हाइफी एक ऐसा शेप ले लेगी कि हमें स्पर्मेटिया जैसा दिखेगा या फिर oogonium जैसा दिखेगा, इसलिए हम इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, spermatization बोलते हैं। देखो ये हाइफी है, हाइफी ने oogonium जैसा स्ट्रक्चर बना लिया है और ऊपर लंबी सी टिप बना दी है, उसको हम बोलते हैं ट्राइकोगाइनी और इसे हम बोलते हैं oogonium. यहाँ पे क्या होगा, एग प्रिपेयर होगा और ये स्पर्मेटिया से जो स्पर्म आएंगे, स्पर्मेशियम आएंगे, वो यहाँ नीचे आके क्या करेंगे, फ्यूज़न करेंगे, ठीक है। ये क्या हो गया, spermatization हो गया। अब जैसे जैसे fungi एडवांस होते जाएगी, एडवांस क्लासेस की ओर बढ़ते जाएगी, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की जो प्रोसेस होती है वो कम्प्लीटली क्या होती जाएगी, ख़त्म होती जाएगी। मैंने बताया था ड्यूट्रोमाइसीट्स क्लास के जो मेंबर्स होते हैं उनमें सेक्सुअल साइकिल जो होती है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है वो कम्प्लीटली क्या होता है, एब्सेंट होता है। तो इसलिए हम धीरे धीरे जैसे आगे की क्लासेस की ओर बढ़ते बढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि वहाँ पे सेक्सुअल साइकिल जो होती है, जो sexual process होती है वो कम्प्लीटली क्या होती है, रिड्यूस होती जाती है। अभी हमने देखा, सबसे पहले हमने देखा था gametangial contact में, जब हमने देखा था, ठीक है, gametangial contact में हमने देखा था, Planogametic Copulation में देखा था, सीधे सीधे गैमेट्स क्या हो रहे हैं, फ्यूज़ कर रहे हैं। फिर हमने देखा gametangial contact में क्या रहा, क्या हो रहा है, वो थोड़ा मूवमेंट उनका कम हो गया, सिर्फ कॉन्टैक्ट में आ रहे हैं तभी वो क्या हो रहे हैं, रिप्रोड्यूस कर पा रहे हैं। फिर हमने देखा स्पर्मेटिया, स्पर्मेटिया में क्या देखा हमने कि जो सेक्सुअल ऑर्गन है वो कम्प्लीटली क्या है, रिड्यूस है, ठीक है। फिर आगे हम देखेंगे नेक्स्ट में सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन, मतलब somatogamy. अब हमें वहाँ पे जो सोमैटिक हाइफी होती है दोनों, वो गैमी क्या हो जाएंगी, फ्यूज़ हो जाएंगी और डिप्लॉयड जाइगोट का फॉर्मेशन करेंगी। वहाँ पे कोई sexual process नहीं होती है, ठीक है। देखो somatogamy के केस में हमें क्या देखने को मिलता है, जो यहाँ पे क्या होता है, सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं वो क्या होता है, एब्सेंट होते हैं, प्रेजेंट नहीं होंगे, कंप्लीटली क्या होंगे, सेक्स ऑर्गन्स जो होंगे वो क्या होंगे, एब्सेंट होंगे। इस केस में क्या होता है, दो जो दो वेजिटेटिव हाइफी होती हैं, ये क्या है, हाइफी हैं, ये क्या करेंगी, फ्यूज़ करेंगी। ये क्या है, फ्यूजिंग हाइफी। जो वेजिटेटिव हाइफी हैं वो ही क्या करती हैं, आपस में फ्यूज़न करती हैं और क्या करती हैं, एक डिप्लॉइड, एक हाइफी का न्यूक्लियस दूसरा हाइफी का न्यूक्लियस क्या करेंगे, आपस में फ्यूज़ करेंगे और डिप्लॉइड फेस को आगे प्रोसेस करेंगे, ठीक है। ये हमें देखने को मिलता है जो और आगे हायर फंजाइज में, ठीक है, अगैरिकस पेजिया के केस में हमें ये देखने को मिलता है। अगैरिकस तो कॉमन मशरूम है, ठीक है। अगैरिकस पेजिया के केस में हमें ये क्या देखते हैं, somatogamy देखने को मिलती है। तो बच्चों इससे हमें क्या समझ में आया कि जैसे जैसे हम आगे एडवांस क्लासेस में fungi की जाते जाएंगे वहाँ पे क्या होगा, जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की जो प्रोसेस होगी वो क्या होगी, कम्प्लीटली रिड्यूस होगी और एब्सेंट होगी, ठीक है। और ड्यूटेरोमाइसीट्स के केस में देखेंगे हम, यहाँ तक तो बेसिडियोमाइसिट, अगैरिकस बेसिडियोमाइसीट्स में आता है, तो बेसिडियोमाइसीट्स के केस में क्या हो गया, सोमैटिक हाइफी का फ्यूज़न हो रहा है, somatogamy हो रही है। अब इसके बाद नेक्स्ट क्लास में जब हम जाएंगे जाइगोमाइसीट्स में, वहाँ पे तो क्या होता है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है कम्प्लीटली क्या होता है, एब्सेंट होता है। ओके, समझ में आया? I hope आप सबको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, कमेंट कीजिए, मुझे कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसे लग रही है, अच्छी लग रही है वो बताओ, नहीं अच्छी लग रही है तो वो भी बताओ। अगर कुछ इम्प्रूवमेंट मैं कर सकती हूँ, अगर आप चाहते हो कुछ इम्प्रूव करूँ तो आप वो बताओ, या फिर कोई पर्टिकुलर टॉपिक पे अगर आप सब वीडियो चाहते हैं तो वो बताइए, ठीक है। Okay, bye, take care.